MP Tak MP का नंबर वन यूट्यूब चैनल।
नमस्कार, स्वागत है आपका MP Tak पर। मैं हूँ रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश के Jabalpur में एक बड़े गोरख धंधे का खुलासा हुआ है कोविड टेस्ट के नाम पर। दरअसल शहर में करीब बासठ ऐसे सेंटर्स और निजी लैब्स का पता चला है जो गोरख धंधे के तौर पर मनमानी कीमत वसूल कर फर्जी कोविड टेस्ट रिपोर्ट दे रहे थे। यह खुलासा खुद स्वास्थ्य विभाग की जांच में हुआ है। स्वास्थ्य विभाग के क्षेत्रीय संचालक कैलाश मिश्रा के मुताबिक स्वास्थ्य विभाग को दरअसल बीते लंबे समय से शिकायतें मिल रही थी कि शहर भर में ऐसे कई निजी लैब्स हैं या फिर कलेक्शन सेंटर्स हैं जो कि फर्जी यानी नेगेटिव कोविड टेस्ट रिपोर्ट बना करके दे रहे हैं और ये रिपोर्ट महज एक से दो घंटे के भीतर ही मिल जाती है। इस रिपोर्ट को बनाने में किसी तरीके के नियम कायदों का कोई ध्यान नहीं रखा जाता। खासतौर से कोविड टेस्ट के लिए जो जरूरी मापदंड हैं, जो जरूरी नियम प्रक्रिया है, उसका भी पालन नहीं किया जा रहा है। इसके बाद ही इन सेंटर्स को बंद किया गया है। इनकी जो एसआरएफ आईडी है उसे ब्लॉक तक कर दिया गया है जो स्वास्थ्य विभाग है उसके तरफ से। क्षेत्रीय संचालक जो है स्वास्थ्य विभाग के, उनका क्या कुछ कहना है इस बड़े खुलासे पर, क्योंकि खुद स्वास्थ्य विभाग ने ही न केवल खुलासा किया है बल्कि इस पर कार्रवाई भी की है। एक बार वो सुन लीजिए।
देखिए, Jabalpur संभाग ये पहला संभाग है पूरे राज्य में जिसने अवैध पैथोलॉजी और अवैध कलेक्शन सेंटर्स के विरोध में या विरुद्ध में अभियान शुरू किया है। हम लोगों ने गाइडलाइन निर्धारित की है कलेक्शन सेंटर्स की, क्योंकि Jabalpur में ये शिकायतें लगातार मिल रही थी कि विभिन्न कलेक्शन सेंटर्स जो किसी पैथोलॉजी से संबंधित भी नहीं हैं, लेकिन उन्होंने अपने सामने बड़ी-बड़ी जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के लेबोरेटरी हैं उनके बोर्ड लगाए हुए थे, जैसे एसआरएल का कलेक्शन सेंटर है या लाल लैब का कलेक्शन सेंटर है। जब हम लोगों ने तहकीकात की कुछ सेंटर्स की और इन बड़ी लैब से जब हम लोगों ने संपर्क किया तो ये पाया गया कि इन्होंने इन्हें अथराइज़ नहीं किया है। तब ये बात संज्ञान में आई कि ऐसे कितने सेंटर्स चल रहे हैं। Jabalpur की एक बहुत बड़ी पैथोलॉजी लैब के अड़तीस सेंटर पाए गए कि अड़तीस सेंटर्स हैं जो कलेक्शन का काम कर रहे हैं। और जब उनसे जानकारी मांगी गई कि आपके कितने कलेक्शन सेंटर Jabalpur में हैं, तो उनसे जानकारी मिली चार कलेक्शन सेंटर हैं। तो बाकी कलेक्शन सेंटर्स की जब, तो इसमें देखिए एक तरफा बात नहीं है, ये दोनों तरफा बातें हैं कि पैथोलॉजी लैब्स जो बड़ी हैं वो अपने कलेक्शन सेंटर्स के नाम पे बिल्कुल ऐसे बांटना शुरू कर देती हैं लोगों को कि आप तो कलेक्शन करके ला के दीजिए।
तो सुना आपने जो क्षेत्रीय स्वास्थ्य संचालक हैं उनका क्या कुछ कहना है। दरअसल आपको बता दें कि जब से कोविड आया है देश में, कई जगहों पर अब कोविड की टेस्ट रिपोर्ट ले जाना या फिर उसे दिखाना बेहद ज्यादा जरूरी है। अगर आप किसी एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं तो देश के भीतर हो या देश के कहीं बाहर जाना हो, कोविड की नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट साथ में रखना बेहद जरूरी है, खासतौर से ऐसे जगहों पर जाने के लिए जहां पर एयरपोर्ट पर यह आपसे मांगी जाती है। इसी का फायदा उठाते हुए कई एक तरीके से देखा जाए तो गोरख धंधा करने वालों ने इसका फायदा उठाया और इस तरीके की कोविड रिपोर्ट देने की तैयारी कर ली। लंबे समय से गोरख धंधा चल रहा था, इसलिए सवाल उठ रहा है कि आखिरकार अब तक जो कार्रवाई की गई है उससे पहले इन लोगों ने कितने रुपए इस गोरख धंधे से अब तक कमा लिए हो गए होंगे, क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो आपदा के समय भी इन गोरख धंधा करने वालों ने इसे एक अवसर के तौर पर लिया काली कमाई के अपने, और न केवल नियम कायदों को ताक पर रखा बल्कि लोगों की जान के साथ भी खिलवाड़ किया है। देखना यह है कि अब इस पर प्रशासन और कितनी सख्त कार्रवाई करता है।